सवाल लंबर एक कौन से चार चीजे दूद के साथ खाना खतरनाक होता है सवाल लंबर दो चाई पीने से शरीका कौन सा अंखड़ाव हो जाता है सवाल लंबर तीन कौन से चाल फल खाने से पाचे दंत सही रहता है सवाल लंबर चार कमजोरी दूर करने के लिए पूर्शों क को क्या खाना चाहिए सवाल नंबर पाच क्या खाने से कलोस्टोर लेवल तेजी से बढ़ने लगता है। मिनसी बीटा के रोटीन लाइप कोपीन जैसे पोस्ट तत्व से बरपूर है जो शरी को हेल्दी और बजन को कम करने में मदद कर सकता है। सवाल नंबर दो चाहिए पीने से शरी का कौन सा अंखराब हो जाता है। दसत चाहिए पीने के शोगी लोगों को हम बता दे कि एक या दो कप्स से जादा चाहिए आपके लिए हानिकाराख हो सकती है। यानि ऐसे लोग जो दिन भर में चार कप्स से जादा चाहिए पीते हैं उनको कई परकार की समस्यां हो सकती है। सबसे पहले तो आपको पेट खराब हो सकता है, भूग लगना खतम हो सकता है, इसके लावा इसका बुरा असर आपकी आदों पर भी पढ़ता है। इतना ही नहीं आपको नीन ने आने के समस्या भी होने लगती है, इसके साथी जादा चाहिए पीने से घबराण भी बढ़ सकती है। इसके अलावा जादा चाहिए पीने से नीन ना आने के दिक्कत भी आपको हो सकती है, ऐसे में अगर आप पुरी नीन नहीं लोगे तो आपको तमाम तरीके दिक्कत हो सकती है, ऐसे स्थिति से बचने के लिए आपको चाहिए पीने की लगत को छोड़ना होगा, कर रिपोर् तत्व के चलते आपकी बोड़े को भरपूर मातरा में एनरजी मिलती है जिसके चलते वक्स से पहले सपेद हुए बालों को कालर किया जा सकता है तो कोशिश करें कि आप इसे अपनी डाइट में शामिल करें हो सके तो दूद के साथ मिलाकर इसका सेवन करें इससे आपका जैसे हो जाता है जिससे आपका फिजिकर जिस्ता भी मजबूत होता है इससे आप दूद के साथ भी खा सकता है इसके अलावा दूद में भरपूर मातरा में कैलिसियम होता है इसके सेवन से आपकी बोड़ी में जरूरी विटामिस मिलता है मानता है कि अगर आप सोने से पह पाइदा मिलने लगेगा सबाल नमबर चार कौन सी चार चीजे दूद के साथ खाने खतरनाक होता है नमबर एक दूद और मास दोनों ही हमारे शरीक के लिए बहुत फायदावन होता है यह दो खाद्य पतात हमारे शरीक को मजबूर बनाता है लेकिन है कुमिनेशन अच्छा होता है विशे सग्यों के अनुसा दूद के साथ मास्का सेवन नहीं करना चाहिए यदि आप ऐसा करता है तो आपको पांचल में समस्त्य हो सकते हैं पेट में दर्द भी हो सकता है नमबर दूद और फल अगर आप फिटनेश है तो आपको आपके टेने से दूद और फलो का सेवन करने की सला मिलेगी दोनों हमारे शरीक लिए बहुत अच्छे होता है लेकिन विशे शिग्यों कि अनुसा फलो और दूद का कॉम्टनेशन हमारे शरीक लिए अच्छा नहीं है क्योंकि हम जानता है कि दूद में कैसे मुझूद होता है और यह फलो के कई एग्जाइ लेकिन कुछ विशे सिग्यों के अनुसा यह हमारे शरीक लिए अच्छे नहीं है इससे आपके शरीक में समस्या हो सकती है नम्बर तीन दूद और नमक आम तोरो पर लोग चाहिक के साथ नमकीन स्नेक्स का स्थमाल करता है लेकिन कुछ लोग ऐसे भी है जो दूद के साथ बिस्कीट और अन्य नमकीन स्नेक्स कभी भी नहीं खाने चाहिए नम्बर चार दूद और मूली मूली खाने में बहुत ही स्वाधिस लगती है हाले कि दुनिया में कई लोग है जो दूद के साथ मूली खाता है लेकि उन्हें इसका प्रभाब नहीं पड़ता है विसे सग् आपकी तचा के लिए बहुत हणिकारा खो सकता है और आपको तचा के संवन्दी समस्या का सामना करना पड़ सकता है सबाल नमबर पाच महिलाओं को विटामिन डी की जरुवत ज्यादा क्यों होती है जासर विटामिन डी हमारे शरीक लिए बहुत जरूरी होता है क्योंकि विटामिन डी की कमी से हड़े कमजोर पढ़ने लगती है असल में विटामिन D की कमी से सिर्फ अड़े ही नहीं बलकि हार्ट फेलर, हार्ट अटैक, स्टोक मदों में तता हाइट बिलड प्रेसर जैसे समस्या भी हो सकती है महिलाओ को खास तोर पर अपनी डाइट में विटामिन D से वरपूर चीजों को शामिल करना चाहिए क्योंकि पूसों के मुकाबले महिलाओं में विटामिन D कम पाया जाता है विटामिन D की कमी के चलते महिलाओं में ठाकान, चोड़ों मिद्द, पैरों में सूजन जैसी दिक्कत नजर आ सकती है तो अगर आप भी विटामिन D की कमी को दूर करना चाहते हैं तो कुछ चीजों को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। जैसे अंडे को प्रोटिन का सबसे अच्छा स्वत माना जाता है। लेकिन अंडे के पीले भाग में प्रोटिन दी अच्छी मातरा में पाया जाता है। अगर आप नॉन्वेज खाती है तो अंडे को अपनी डाइट में शामिल कर विटामिन डी की कमी को दूर कर सकते हैं। इसके साथे फिश हट्डियों को मजबूर बनाने के अलावा हाट को हेल्दी रखने में भी मददगार हैं। इसमें ओमेगा-3 फैटी एसिट के अलावा विटामिन डी भी अच्छी मातरा में पाया जाता है। जो हट्डियों को कमजोर होने से बचाने में मदद कर सकता है। इसके अलावा दूद दही को विटामिन डी कैल्सियम और आईरन का अच्छा सुरूत माना जाता है। करता है दज़र हम अक्सर खाने को बैक करने के लिए बैकिंग सोड़ा का अस्तमाल करता है लेकिन इस से कलॉस्ट्र लेवर बढ़ता है और हांट अटक का खत्रा पैदा हो सकता है इसलिए बहतर है कि सोड़े का सिमीद मातरा में किया जाए इसके साथ ही भारत में मखण के शो बारत में तेल यूद खाने का चलन है लेकिन ऐसी आदते जितनी जल्दी हो सके छोग देना उतना ही अच्छा होता है मार्केट में मिलने वाले डीफ्राइफ फूड भले ही हमें आकशित करता है लेकि सच तो यह है कि यही हमारी सेहत का सबसे बड़ा दुस्पन है इसके अ आवा मास खाने से शरी को प्रोटीन तो मिलता है जो हमारे शरी के विकास के लिए काफी जरूरी है लेकिन अगर आप प्रोसेश्टी मीट का सेवन करता है तो खुलस्टर बढ़ने के कारण हार्ट डिजिजिट का खत्रा पैदा हो जाएगा